Hey guys welcome back to another video दोस्तों, आज मैं बहुत ही एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, जिसका नाम है, ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों, ये लेनोवो की तरफ़ से आता है और इसके मॉडल नंबर की बात करेंगे तो ये काफ़ी पॉपुलर सीरीज़ है बेसिकली और इसका जो Lenovo IdeaPad Slim 5 Pro काफ़ी लाइट वेट प्रोडक्ट है दोस्तों। तो अगर आप डेली ऑफ़िस से घर या घर से ऑफ़िस या कैजुअल गेमिंग आप करना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट रहने वाला है। तो ये लेनोवो की तरफ़ से आने वाला प्रोडक्ट है दोस्तों। तो फाइनली ये रहा मेरे पास बॉक्स दोस्तों। अगर आप बॉक्स की बात करेंगे और बॉक्स की वेट की बात करेंगे तो 2.5 केजी इसका वेट है बॉक्स के साथ। और साथ ही यहाँ पे लेनोवो में कुछ ब्रांडिंग देके रखी है दोस्तों। यहाँ पे आपको एम एस ऑफ़िस क्योंकि ये मशीन बिल्ट इन है तो यहाँ पे एम एस ऑफ़िस का लोगो आपको देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप लेफ़्ट हैंड साइड की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे लेनोवो का ब्रांडिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब जल्दी से इसे मैं करता हूँ ओपन और आपको दिखाते हैं बॉक्स कंटेंट हमें क्या देखने के लिए मिलता है और ओवरऑल कैसा दिखता है ये प्रोडक्ट। राइट बॉक्स ओपन करने से पहले दोस्तों हम इसकी कर लेते हैं मैन्युफैक्चर डेट की बात। अगस्त 2021 में लेनोवो ने इसे मैन्युफैक्चर किया था। अब जल्दी से मैं इसे करता हूँ अनबॉक्स और दिखाते हैं बॉक्स कंटेंट हमें क्या देखने के लिए मिलता है। मैं इसकी सील को ब्रेक करता हूँ। तब तक अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। जैसे आप बॉक्स को ओपन करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको एक सेक्शन देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आपको आ, एक चार्जिंग केबल देखने के लिए मिलेगी और डेफिनेटली दोस्तों ये इंडियन स्टाइल में आपको चार्जिंग केबल देखने के लिए मिलता है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाने वाला। इसे मैं रखता हूँ साइड में। इसके अलावा है 65 वॉट रेटिंग के साथ आता है दोस्तों और मुझे इस मॉडल में सबसे एडवांस चीज़ लगी दोस्तों comes with type C charger. तो ये काफ़ी बड़ा एडवांटेज है क्योंकि अभी हमारे चारों तरफ़ बेसिकली टाइप सी वाले गैजेट ही आते हैं, तो फाइनली लेनोवो ने यहाँ पे टाइप सी अडाप्टर दिया हुआ है। मैं इसे भी रखता हूँ साइड में। फाइनली ये रहा दोस्तों प्रोडक्ट। मैं इसके रैप को भी अलग करता हूँ और अंदर से दिखाता हूँ कैसा दिखता है प्रोडक्ट। सबसे पहले दोस्तों अगर आप इसके वेट की बात करेंगे तो ये 1.35 केजी वेट है, मतलब इतना लाइट वेट प्रोडक्ट है दोस्तों। जब भी आप इसे डे टू डे वर्क के लिए जब आप इसे ऑफिस लेके जाएँगे या आप कैजुअल गेमिंग करते हो तो आपको इस बात का टेंशन नहीं होगा कि ये बहुत वेटेड लैपटॉप है, आप आराम से डेली ऑफिस इस मशीन को लेके जा सकते हैं। साथ ही दोस्तों अब इसके लिड के उठाने से पहले मैं आपको इसके पोर्ट्स के बारे में बता देता हूं। अगर आप राइट हैंड साइड में देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको एक अडाप्टर का इंडिकेशन मिल जाता है। उसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ के यहाँ पे आपको कार्ड का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, दो यूएसबी के पोर्ट्स आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएंगे। और साथ ही दोस्तों अगर आप राइट हैंड साइड की बात करेंगे तो यहाँ पे इसका टाइप सी वाला पोर्ट्स मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एचडीएमआई का सपोर्ट है और यहाँ पे एक और आपको टाइप सी का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है दोस्तों। और फाइनली यहाँ पे हमारे पास हेडफोन जैक भी देखने के लिए मिलता है। अगर आप कलर की बात करेंगे दोस्तों तो ये जो प्रोडक्ट है ये ग्रे कलर में देखने के लिए मिलेगा। जब आप इसे लाइव देखेंगे तो काफ़ी अट्रैक्टिव प्रोडक्ट है दोस्तों ये। साथ ही दोस्तों अगर आप बैक साइड एरिया की बात करेंगे तो लेनोवो ने काफ़ी डिटेल में यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बड़ा आपको एयर एग्जॉस्ट देखने के लिए मिल जाता है, तो आपको हीटिंग का कोई भी प्रॉब्लम आपको इस मशीन में देखने के लिए नहीं मिलेगा काफ़ी। और यहाँ पे एक रबर का रिब भी आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। जब भी आप टेबल सरफेस में यूज़ करते हैं तो ये लैपटॉप थोड़ा सा लिड हो जाता है, तो आपको एयर का अच्छा खासा सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। साथ ही एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट दोस्तों, यहाँ पे आप हिंज अगर देखेंगे तो काफ़ी सिंगल हिंज डिज़ाइन है, तो काफ़ी सॉलिड इस प्रोडक्ट को बना देता है। और साथ ही दोस्तों अगर इस टॉप सरफेस की बात करेंगे तो यहाँ पे लेनोवो का बैचिंग देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे हल्का सा क्रोम फिनिश जैसा मुझे देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों। और इसके जो, इसका जो बैक कवर है डेफिनेटली ये मेटल बिल्ट है, तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। अब मैं इसके लिड को उठाता हूँ दोस्तों और अंदर से देखते हैं कैसा दिखता है प्रोडक्ट। वाह, लुक एट द ब्यूटी दोस्तों, definitely comes with four side narrow bezels display आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे कैमरे पे अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे जो कैमरा आपको मिलता है बेसिकली ये हेलो का माइन है, यहाँ पे आईआर कैमरा लेनोवो ने दिया हुआ है। तो जब आप अगर आप इसे कॉन्फ़िगर कर लेते हैं इस कैमरे को तो आपको पासवर्ड डालने की जरूरत नहीं है। आप जैसे ही लिड को उठाएंगे आप, आपका फेस लैपटॉप के सामने होगा तो ये मशीन ऑटोमेटिकली ही अनलॉक हो जाएगी। साथ ही दोस्तों अगर हम इसके स्क्रीन की क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको 300 निट्स का पीक ब्राइटनेस देखने के लिए मिल जाता है और ये कम्स विद 100% एस आर जी बी, तो काफ़ी अच्छी वीडियो क्वालिटी आपको इस लैपटॉप में देखने के लिए मिलेगी। तो अगर आप कंटेंट क्रिएटर हैं, अगर आपको वीडियो एडिटिंग करनी है या आपको ऑटोकेड से रिलेटेड कुछ वर्क करना है, कलर से रिलेटेड कुछ वर्क करना है, तो आपके लिए काफ़ी बेहतर मशीन होने वाला है। साथ ही दोस्तों अगर आप कीबोर्ड एरिया की बात करेंगे तो definitely comes with backlit keyboard. इसमें कीबोर्ड में लाइट जलती है और टू स्टेप बैकलिट है, तो आप इसे मीडियम हाई भी रख सकते हैं। अगर आप इसके स्पीकर्स की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको अप फायर स्पीकर देखने के लिए मिल जाएंगे लेफ्ट एंड राइट, तो काफ़ी अच्छी इसकी ऑडियो क्वालिटी भी रहने वाली है। साथ ही दोस्तों अगर आप बात करेंगे ट्रैक पैड की तो यहाँ पे प्रिसीजन ट्रैक पैड आपको देखने के लिए मिल जाता है। ये मल्टी जेस्चर सपोर्ट करता है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको पावर इंडिकेशन बटन भी मिल जाता है दोस्तों, तो इससे आप इसे ऑन भी कर सकते हैं अगर ये लिड नहीं आ, हो रहा है। लिड ओपन सेंसर बेसिकली दोस्तों आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको लिड ओपन है तो कई लोगों को इससे प्रॉब्लम भी होती है, बट आप उसे डिसेबल कर सकते हैं, मैनुअल भी रख सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में हम डिस्कस करें तो डेफिनेटली यहाँ पे बेसिकली इंटेल एडिशन है, यहाँ पे आपको इंटेल का प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाता है और ये 11th generation tiger lake technology वाला प्रोसेसर है। अगर प्रोसेसर के स्पेसिफिकेशंस के बारे में डिस्कस करें दोस्तों तो इसमें चार कोर आठ थ्रेड और एट एम बी की कैश मेमोरी आपको देखने के लिए मिल जाती है। अगर इसके गीगाहर्ट्ज की बात करें दोस्तों तो ये 4.20 गीगाहर्ट्ज पे इस, इस प्रोसेसर को क्लॉक किया है। साथ ही दोस्तों अगर हम रैम की बात करें तो यहाँ 16 गीगाबाइट ऑफ रैम देखने के लिए मिल जाती है और डेफिनेटली दोस्तों इसकी जो रैम है ये लो पावर कंजप्शन वाली रैम है। यहाँ पे D D R four RAM दिया हुआ है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगा, ये ज़्यादा पावर कंजप्शन रैम नहीं होती है। हाँ, लेकिन आप इसे एक्सपैंड नहीं कर सकते दोस्तों क्योंकि ये L P D D R RAM है, तो इसे ये क्योंकि ऑनबोर्ड रैम होती है इसे आप अपग्रेड नहीं कर सकते। साथ ही दोस्तों अगर इंटरनल स्टोरेज की बात करें तो यहाँ पे 512 गीगाबाइट का आपको सपोर्ट देखने, आप इसे फाइव ट्वेल्व जी बी को अपग्रेड कर सकते हैं अप टू वन टेराबाइट तक। साथ ही दोस्तों अगर इसके ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको विंडोज़ 10 का सपोर्ट देखने को मिलता है और, और ये अपग्रेडेबल है विंडोज़ 11 के लिए, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगा।
साथ ही दोस्तों यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस भी आपको 2019 देखने के लिए मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर का पैकेज भी आप पे, आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। साथ ही दोस्तों अगर इसके बैकअप की बात करें तो डेफिनेटली ये बैकअप अप टू 10 आवर्स आपको बैकअप प्रोवाइड कर, कर दे। बैटरी की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको 56 वाट आवर का बैटरी देखने के लिए मिल जाता है, तो काफ़ी बड़ा बैटरी लगा। अगर आप डे टू डे यूजेस की बात करते हैं दोस्तों, अगर आप कंटेंट क्रिएशन की बात करते हैं, अगर आप इंटरनेट सर्व करना चाहते हो तो ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट आपके लिए रहने वाला है। साथ ही दोस्तों अगर हम बात करें, मैं एक छोटा सा वीडियो सैंपल इस लैपटॉप पर रन करता हूं और आपको दिखाता हूं कैसी है इसकी वीडियो क्वालिटी। ऑलराइट दोस्तों, आई होप कि आपको साउंड पसंद आया होगा, वीडियो बहुत अच्छा था दोस्तों। और डेफिनेटली अगर मैं इसके बात करूं दोस्तों इस प्रोडक्ट के बारे में, तो यहाँ पे लेनोवो ने इंटेल आयरिस का भी सपोर्ट दिया है। तो अगर आप जैसे कि आप कुछ कैजुअल गेमिंग करते हैं या आप नॉर्मल एडिटिंग करते हैं फोटोशॉप से रिलेटेड, तो आप इस आयरिस में कर सकते हैं। अगर आप इस ग्राफिक्स को अगर आप किसी से कंपेयर करना चाहते हैं दोस्तों, तो एनवीडिया का एम एक्स टेन ग्राफिक्स आप यूज़ कर सकते हैं, उस, उसी के बराबर ही आपको ये परफॉर्मेंस रिलीज करके देता है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगा। और फाइनली दोस्तों इस प्रोडक्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको डॉल्बी एटमॉस्फेयर भी मिलता है। साउंड की जो क्वालिटी है वो काफ़ी हरमन कार्डन का स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, कि काफ़ी अच्छा लाउड साउंड आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। लेफ्ट हैंड साइड आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे स्पीकर देखने के लिए मिल जाते हैं, राइट। और ओवरऑल काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है दोस्तों। तो अगर आप एक 14 इंचेस गैजेट लेना चाहते हैं, अगर आप डे टू डे ऑफिस लेके जाना है और एक पावरफुल मशीन आपको चाहिए, तो ये प्रोडक्ट आप कंसिडर कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाकर आप जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। तब तक के लिए take care and good bye.